हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं के तत्समक और प्रतिलोम के बारे में। तत्समक यानी आइडेंटिटी का अर्थ है पहचान। अक्सर गणित में संख्याओं पर की जाने वाली संक्रियाओं से इनकी पहचान बदलती है। जैसे पाँच में दो जोड़ने से पाँच की पहचान बदलकर सात हो जाती है। इसी तरह परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर पाँच बटे तीन में दो बटे तीन जोड़ने पर इसकी पहचान बदलकर सात बटे तीन हो जाती है। कुछ विशेष स्थितियों के लिए संख्याओं की पहचान नहीं बदलती। जैसे सभी परिमेय संख्याओं में शून्य एकमात्र ऐसी संख्या है जिसके साथ यदि किसी परिमेय संख्या का योग किया जाता है तो परिणाम हमेशा वह परिमेय संख्या आता है, यानी कि उस परिमेय संख्या की पहचान नहीं बदलती। हम कहते हैं कि शून्य परिमेय संख्याओं के लिए एक योज्य तत्समक यानी एडिटिव आइडेंटिटी है। व्यापक रूप में परिमेय संख्या p बटे q के लिए p बटे q धन शून्य बराबर शून्य धन p बटे q बराबर p बटे q है। उदाहरण के लिए दो बटे तीन धन शून्य या शून्य धन दो बटे तीन का परिणाम दो बटे तीन ही आता है। ऋण पंद्रह बटे चार धन शून्य या शून्य धन ऋण पंद्रह बटे चार का परिणाम ऋण पंद्रह बटे चार ही आता है। इसी तरह सभी परिमेय संख्याओं में एक एकमात्र ऐसी संख्या है जिसके साथ यदि किसी परिमेय संख्या का गुणन किया जाता है तो परिणाम हमेशा वह परिमेय संख्या आता है, यानी कि उस परिमेय संख्या की पहचान नहीं बदलती। हम कहते हैं कि एक परिमेय संख्याओं के लिए एक गुणात्मक तत्समक यानी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। व्यापक रूप में परिमेय संख्या p बटे q के लिए p बटे q गुणा एक बराबर एक गुणा p बटे q बराबर p बटे q है। उदाहरण के लिए दो बटे तीन गुणा एक या एक गुणा दो बटे तीन का परिणाम दो बटे तीन ही आता है। ऋण पंद्रह बटे चार गुणा एक या एक गुणा ऋण पंद्रह बटे चार का परिणाम ऋण पंद्रह बटे चार ही आता है। प्रतिलोम यानी इनवर्स का अर्थ विपरीत या उल्टा होता है। चलिए गणित में इसका महत्व समझें। मान लीजिए हमने एक परिमेय संख्या ली तीन बटे सात। यदि हम इसमें परिमेय संख्या ऋण तीन बटे सात को जोड़ेंगे तो हमें परिणाम शून्य प्राप्त होगा। हम कह सकते हैं कि तीन बटे सात और ऋण तीन बटे सात जोड़े जाने पर एक दूसरे के मान को शून्य करते हैं, इसलिए वे एक दूसरे के ऋणात्मक यानी निगेटिव या योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स है। व्यापक रूप में यदि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं का योग करने पर परिणाम शून्य आता है तो दोनों परिमेय संख्याएँ एक दूसरे की योज्य प्रतिलोम कहलाती है। जैसे यहाँ परिमेय संख्या ऋण p बटे q परिमेय संख्या p बटे q का योज्य प्रतिलोम है। इसी तरह परिमेय संख्या p बटे q परिमेय संख्या ऋण p बटे q का योज्य प्रतिलोम है। परिमेय संख्या का ऋणात्मक या योज्य प्रतिलोम उसे ऋण एक से गुणा कर यानी उसका चिन्ह बदलकर प्राप्त किया जाता है। अब मान लीजिए हमने एक परिमेय संख्या ली दस बटे ग्यारह। क्या आप ऐसी परिमेय संख्या बता सकते हैं जिसका इस संख्या से गुणन करने पर परिणाम एक आएगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। ऐसी संख्या होगी ग्यारह बटे दस। यदि एक परिमेय संख्या a बटे b का गुणन दूसरी परिमेय संख्या c बटे d से करने पर यदि गुणनफल एक आता है तो हम कहते हैं कि परिमेय संख्याएँ a बटे b और c बटे d एक दूसरे की गुणात्मक प्रतिलोम या व्युत्क्रम यानी रेसिप्रोकल है। किसी शून्येतर परिमेय संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम उसके अंश और हर को परस्पर बदलकर प्राप्त किया जाता है। तो अब आपको योज्य तत्समक, गुणात्मक तत्समक, योज्य प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम की समझ बन गई होगी। आज हमने सीखा परिमेय संख्याओं के तत्समक और प्रतिलोम के बारे में। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे देखेंगे।